जय हिंद एवरीवन, मैं रूबी ठाकुर स्वागत करती हूं आप सबका SSBCrackExams channel पर। तो मैं आज आई हूं आपसे एक और टॉपिक पर बात करने के लिए और आज का जो टॉपिक है वो रिलेट करता है जो अभी हाल ही में हमारी nationalinvestigationagency ने छह अलग-अलग स्टेट्स में तिरपन जगहों पर रेड्स कंडक्ट करी हैं। तो इस पूरे वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे कि क्या वजह थी इन रेड्स के पीछे की और क्या स्टेटमेंट आई है हमारी एनआईए की। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, जानेंगे हम हर एक पॉइंट। तो ये जो हमारा न्यूज अपडेट है ये रिलेट करता है अभी हमारा nationalinvestigationagency ने 53 लोकेशन में और अलग-अलग 6 स्टेट्स में एक साथ रेड्स की, और रेड्स का रीजन था Terrorist-gangster nexus. बोलने का मतलब ये है जितने भी हमारे टेररिस्ट गैंग्स हैं, गैंगस्टर्स हैं, ड्रग स्मगलर्स हैं, इन सबको, अ, इनके बारे में पता लगाने के लिए ही इन रेड्स को कंडक्ट किया गया। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले कि ये nationalinvestigationagency बेसिकली है क्या। तो हमारे देश में जो भी टेररिज्म के रिलेटेड केसेस होंगे या जो भी हमारे देश की सिक्योरिटी, सोवरेनिटी को कुछ भी अफेक्ट करेगा, तो इन सब केसेस को देखती है हमारी nationalinvestigationagency। ये फंक्शन करती है हमारी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर। इसका एस्टैब्लिशमेंट जो है that is under nationalinvestigationagency Act 2008। और अगर देखा जाए कि कौन-कौन से स्टेट्स में बेसिकली इस रेड को किया गया, तो वो स्टेट्स हैं हमारे Punjab, राजस्थान, हरियाणा, उत्तराखंड, दिल्ली एंड उत्तर प्रदेश। और इस पर्टिकुलर टाइम पे इन रेड्स का एक रीजन कहीं ना कहीं ये भी देखा जा रहा है, काफी टाइम से जो खालिस्तानी हमारे टेररिस्ट हैं उनके साथ जिन जिन लोगों का नाम जुड़ता जा रहा है, गुत्थी और ज्यादा उलझती जा रही है, उन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए इन रेड्स को कंडक्ट किया गया है। तो चलिए हम जानेंगे डिटेल में कि क्या थे हमारे पर्पस एनआईए के बेसिकली इन सारी रेड्स को कंडक्ट करने के लिए। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि बहुत सारे टेररिस्ट, गैंगस्टर्स, ड्रग स्मगलर्स, इनके बारे में हम रोज कुछ ना कुछ न्यूज देख ही रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि जो भी ये ड्रग स्मगलर्स हैं, गैंगस्टर्स हैं, जो, अ, सारे अटैक्स हो इंडिया में रहे हैं, भारत में हो रहे हैं, लेकिन उनको ऑपरेट करने वाले किसी और ही कंट्रीज में बैठे हैं। और जिनमें जो अंदाजा लगाया जा रहा है कौन सी कंट्रीज हैं, that is are Pakistan, UAE, Canada, Portugal. In countries में बैठ के ये जो मेन इनके हेड्स है वहीं से काम कर रहे हैं। तो एक पर्पस ये था कि इन टेररिस्ट ग्रुप्स को या इन ड्रग स्मगलर्स को, गैंगस्टर को, जो लोग यहाँ पे बैठ के उनका काम, उनके ऑर्डर्स फॉलो कर रहे हैं, उनको अब डिसमेंटलिंग करने के लिए पीछे, बिकॉज कभी भी कोई अटैक होता है तो उसके लिए हमें कुछ वेपन्स चाहिए होते हैं, फाइनेंसेस चाहिए होते हैं, तो ये सब आते हैं बाहर से, इन सब का हेड कोई और होता है। तो ये ही सारी जो चेन है उसको ब्रेक करने के लिए ये सारी की सारी रेड्स को कंडक्ट किया गया था।
एक और चीज हम जानते हैं कि इस टाइम पे खालिस्तानी वाला जो मूवमेंट है या जो खालिस्तानी रिलेटेड न्यूज अपडेट्स है, आप रोज कुछ ना कुछ सुन रहे हैं। इसी की वजह से इंडिया और कनाडा के भी रिलेशंस इस टाइम पर खराब हुए हैं। इवन जो भी हमारा 19 मार्च को इंडियन हाई कमीशन को लंदन में जो वैंडलाइज करने की कोशिश की गई, यह भी आपने कुछ टाइम पहले देखा था, एक जो अमृतपाल सिंह के अगेंस्ट जब पुलिस एक्शन हुआ था उस टाइम पर जो हमें दंगे देखने को मिले उन पर्टिकुलर केसेस के रिलेटेड भी कि कौन है जो मेन इनके पीछे हाथ है या कौन है जो लोग यहाँ बैठकर काम कर रहे हैं, ये सब जानने की भी कोशिश थी एनआईए के इन रेड्स के थ्रू। एक और चीज आपने अगर जो अगर आप नीचे इमेज देख रहे होंगे तो मे भी आपने पहचान भी लिया होगा, ये बहुत बड़ा नाम जो आया था हमारा जब मुंबई टेरर अटैक्स हुए थे, 26/11 अटैक्स जो थे उनके साथ, तो इनका नाम है तहव्वुर राणा, जो कि एक पाकिस्तानी ओरिजिन कैनेडियन बिजनेसमैन है। हाल ही में अभी ये यूएस में अपना डिटेंशन फेस कर रहे हैं, लेकिन इनके साथ भी रिलेटेड कुछ चीजें हैं जो अभी भी नहीं सामने आई हैं, तो उन चीजों के ऊपर भी ये रेड्स कंडक्ट की गई थी। तो अब देखते हैं कि एनआईए को इन रेड्स के बाद बेसिकली मिला क्या। तो सबसे पहली चीज जो इनको मिली वो है एक तो काफी सारे weapons, pistols, ammunition, digital devices जिनको इन्होंने कब्जे में किया, जिनको इन्होंने सीज किया। एक इंसान जो अभी आप नीचे इमेज में देख रहे हैं, इनको नॉर्मली जोरा कहते हैं, जिनसे एक अंदाजा लगाया जाता है कि ये संबंध रखते हैं अर्श डाला, जो कि एक गैंगस्टर हैं और जो नॉर्मल पहले गैंगस्टर थे और टेररिस्ट में टर्न हो चुके हैं, इनको गिरफ्तार किया गया है फिरोजपुर से। अलग-अलग बैंक, बैंक अकाउंट्स को सीज किया गया, प्रॉपर्टीज को कन्फिस्केट किया गया, अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स, व्हीकल्स, ये सब चीजें इनको मिली हैं। दूसरी बात जो सबसे बड़ी चीज सामने आई है, वो पहले भी इवन एनआईए की स्टेटमेंट आई थी जब हमने गोइंदवाल जेल क्लैश केस देखा था, उसमें पर्टिकुलर, अ, सीएम ने, चीफ मिनिस्टर ने कुछ ऑफिशियल्स को सस्पेंड भी कर दिया गया था क्योंकि जेल के अंदर ही ये सारा का सारा वॉर, लोगों को मार दिया गया था, ये अटैक किया गया था। तो इसमें ये एनआईए का कहना ये आया है कि इस पर्टिकुलर टाइम पे जो सबसे बड़ा टेररिस्ट हब या जो ये सारे की सारी चीजें कैरी ऑन हो रही हैं वो हो रही है हमारी जेल्स के ही अंदर से, तो इसको भी टारगेट किया गया। दूसरी बात, थोड़े ही टाइम पहले अभी एनआईए ने एक लिस्ट भी जारी की थी जिसमें 19 लोगों का नाम था जो कि के, जो बेसिकली लोग एस्केप कर जो भाग चुके हैं हमारे भारत से, जो खालिस्तानी मूवमेंट से भी लिंक रखते हैं और जिनसे माना, माना यह गया था कि जो कौन-कौन कंट्रीज में भागे हैं, तो उन्होंने लिखा था कि यूके, यूएस, कनाडा, दुबई, पाकिस्तान और कुछ और कंट्रीज में भी इनके भाग के वहां रहने की जो है अंदाजा लगाया जा रहा है। और इस पे यह भी कहा गया है कि इन केस इनमें से कोई भी मिलेगा तो एक्शन लिया जाएगा under anti terror law. Anti terror law मतलब कि जो हमारे इंडिया के प्रति जो टेररिस्ट एक्टिविटीज करते हैं, इंडिया के अगेंस्ट एंटी इंडिया जो भी एक्टिविटीज है उनको इस लॉ के अंडर लिया जाता है। प्लस इन्होंने कुछ कैश प्राइस भी रखा था दस लाख का, पांच लाख का, कि जो लोग इनके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन देगा तो उनको ये पर्टिकुलरली कैश प्राइज दिया जाएगा। तो हम देख सकते हैं कि इस टाइम पे एनआईए इन सब खालिस्तानी जो भी ये टेररिस्ट हैं या जो गैंगस्टर्स हैं जो बाहर बैठ के काम कर रहे हैं और इंडिया को बेसिकली जिनसे हानि हो रही है, अटैक्स इंडिया के अंदर हो रहे हैं, सारी वेपन सप्लाईज, ड्रग स्मगलिंग, सब कुछ जो चल रहा है, इसको टारगेट एनआईए काफी अच्छे से, काफी फास्ट पेस पे चल रहा है कि कौन से जो बिल्कुल जड़ है उस तक पहुंचा जाए। So that was all related to this particular update. तो अब स्क्रीन पे आपको दिख रहे होंगे अपने इंटरव्यू Online Courses. तो SSBCrackExams तैयारी कराता है आपको सभी इंटरव्यू Online Courses की। हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं, तो आप जल्दी से ज्वाइन कीजिए। प्लस अभी आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कुछ कोर्सेज एनडीए, CDS, AFCAT. तो SSBCrackExams तैयारी कराता है आपको हर एक डिफेंस एग्जाम की, जो कि बहुत ही ज्यादा अफोर्डेबल रेट्स में रखे गए हैं। प्लस आप जब भी किसी कोर्स में एनरोल करें, आप ये डिस्काउंट कोड जो कि है वॉरियर टेन, ये लगाना ना भूलें। जैसे ही आप इस कोड को लगाएंगे आपको मिलेगा एनरोल्ड कोर्स पे टेन परसेंट का off. So that's all for the day. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।